Hello everyone, welcome back to my channel. Guys कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो मेरा भी गला अभी कुछ ऐसा ही है, ठीक नहीं हुआ है, लेकिन रीडिंग तो करनी है आप लोगों के लिए। और आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं लेकर आई हूँ। शायद मैं पहली बार अपने चैनल पर ये रीडिंग करूँगी। मैं इस बार भगवान हनुमान जी की तरफ से guidance पता करूँगी आपके लिए। लॉर्ड हनुमान आपको क्या guidance देना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे हनुमान जी, जो भी बताएंगे गाइस, जो भी guidance देंगे, तो क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा है यहाँ पर, मेरी इंट्यूशन मुझे कह रही है कि हनुमान जी की तरफ से आपके लिए कुछ guidance आ रही है जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करें और देख लेते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। वो लोग तो ज़रूर ये रीडिंग देखें जिनको हनुमान जी से जुड़ी कोई भी चीज़ दिख रही है, या अगर आप ज़्यादा ही हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं या आपके, आपको आपके रील्स में हनुमान जी दिख रहे हैं तो भी आप देखिए रीडिंग। रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। मैं थोड़ा सा धीरे ही बोलूँगी क्योंकि मुझे वैसे तो डॉक्टर ने बोलने के लिए मना ही किया है एक दो दिन के लिए, जब तक मेडिसिन्स मैं ले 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 रही हूँ। लेकिन गाइस रीडिंग करना ज़रूरी है, तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। Knight of Cups, Queen of Pentacles, ये कार्ड खुद से आ गया। वाह, Nine of Pentacles, Page of Wands, Queen of Wands, ये कार्ड खुद से आया है। वाह, Ace of Pentacles, Two of Swords, World, Page of Swords and Queen, uh, King of Wands. Oh wow, energy तो बहुत अच्छी है। देखो एस ऑफ वॉन्ड्स, जस्टिस का कार्ड है, एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, मून। वाओ गाइस, चलो इन तीनों कार्ड्स को ले लेते हैं। हमारे पास तो ट्रिपल वन एंजल नंबर भी यहाँ पर आ गया है, क्योंकि तीन एसिस के कार्ड्स हैं ना, तो ट्रिपल वन एंजल नंबर आ गया है। इसको ऐसे सेट कर लेते हैं कार्ड्स को। यहाँ पर ना Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius, Sagittarius और लिब्रा साइन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है मुझे। Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius, Sagittarius और लिब्रा। कैंसर भी है यहाँ पर। ये ये पाँच छः साइन मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। बाकी एलिमेंट्स आ रहे हैं गाइस यहाँ पर, ठीक है। हनुमान जी आपको क्या बताना चाहते हैं? सबसे पहली बात है, अगर ट्रिपल वन एंजल नंबर देख रहे हो और किसी पर्पस पे काम कर रहे हो बहुत टाइम से, तो जल्दी ही आपके लिए दरवाज़ा खुलने वाला है। आपका जो भी ड्रीम है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। इस टाइम आपके आसपास नेगेटिविटी है, लेकिन लॉर्ड हनुमान जी आपको बचाने की कोशिश कर रहे हैं नेगेटिविटी से। नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड यहाँ क्लियर बता रहा है <clears throat> कि जो भी प्रॉब्लम्स, स्ट्रगल, हार्डशिप्स आप जो देख रहे हो ना लाइफ में, जल्दी फ्री हो जाओगे, क्योंकि हनुमान जी की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़िए, ठीक है। और इस टाइम राइट नाउ आप अपना सारा कंसर्न उन्हीं को सरेंडर कर दीजिए, ठीक है। ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। कंसर्न आपको सरेंडर करना है डिवाइन को, लॉर्ड हनुमान जी को, ओके। आपके लिए डोर्स खुलेंगे, आपको जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है आपके कनेक्शन को लेकर, यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। और यूनिवर्स भी आपके लिए एक स्ट्रेटजी बना रहे हैं और आपको, आपके पास जस्टिस आ रहा है गाइस। अगर आपके साथ जाने अनजाने में किसी ने कुछ भी ऐसा किया है जिससे आप बहुत हर्ट हुए हैं और आपने कुछ गलत नहीं किया था, तो जस्टिस मिलेगा। या फिर अगर ऐसा कुछ हो रहा है, देखो पता है कभी-कभी क्या होता है, भगवान ना बहुत परीक्षाएँ ले लेते हैं, बहुत ज़्यादा परीक्षाएँ ले लेते हैं। तो अब वक्त आ गया है कि आपको जस्टिस मिला जाए, क्योंकि हो सकता है जाने भगवान ने इतनी परीक्षाएँ ले ली हैं, वो कुछ ओवर हो गया है, ठीक है। तो जो आपने खोया है या जो आपका टाइम बहुत ज़्यादा लग गया उन चीज़ों में, वो सब चीज़ों को लेके जस्टिस मिलेगा। और ख़ुद भगवान जी, हनुमान जी आपके लिए अप्रोच लगाएंगे डिवाइन से, वो खुद आपके लिए प्रार्थना करेंगे, ठीक है। राम जी से प्रार्थना करेंगे क्योंकि उन्हीं में वो सबसे ज़्यादा बिलीव करते हैं। और यस, वो आपके लिए अप्रोच लगाने के लिए तैयार हैं और आपकी ज़िंदगी में न्यू बिगिनिंग आके रहेगी, बिल्कुल ऐसा दिख रहा है। आपके पास ना ब्लेसिंग्स हैं, हनु, हनुमान जी के आपके पास ब्लेसिंग्स हैं। जो भी हिडन फैक्टर्स हैं आपके लाइफ के, वो आपको रिवील होंगे, आपके सामने आएंगे। आप अपने वर्क में अच्छा करोगे और जो भी मुश्किलें आप अपने वर्क एरिया में देख रहे हो वो सब क्लियर हो जाएगी। आपके लिए एक मिरेकल भी आ रहा है आपके वर्क एरिया में, ठीक है, बिल्कुल मिरेकल आ रहा है। आप आगे बढ़ते रहिए। देखो king of wands and queen of wands, आपका कनेक्शन भी अच्छा होगा। अब आप जैसे ही आपके देखो जो भी ऑप्शन आपके पास आ रहा है, इसको रिसीव करने के बाद आपकी लव लाइफ में इम्प्रूवमेंट्स आने शुरू हो जाएंगे बहुत अच्छी तरीके से।
तो लव लाइफ भी आपकी जल्दी से ही ठीक होना शुरू हो जाएगी, मतलब बहुत टाइम नहीं लगेगा, कुछ टाइम बाद, जैसे कि, अम, आप ये समझ लीजिए मिड मार्च तक काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स आ जाएंगे आपकी लव लाइफ में भी, क्योंकि जब खुद डिवाइन आपके लिए अप्रोच लगाने वाले हैं यूनिवर्स से, ठीक है, आर्क एंजल से, तो डेफिनेटली गाइज आपकी प्रॉब्लम अब बहुत हद तक ख़त्म हो जाएगी। थोड़ी कन्फ्यूजन है आपकी लाइफ में, आप पता है सिर्फ पॉजिटिव सोचना शुरू कर दें। आप अकेले नहीं हैं, एंजल आपके साथ हैं, हनुमान जी इस टाइम आपके साथ हैं। आपको एक रास्ता दिखाया जाएगा जिस पर आपको चलना है। We have the world, और आप अपनी दुनिया में बहुत आगे तक जाने वाले हैं। आपके जो काम नहीं बन रहे थे ना, बनने शुरू हो जाएंगे। अच्छा गाइज, अगर आपका काम बन जाए ना तो आप ट्यूसडे को मंदिर हो आना हनुमान जी के। जब भी आपका काम बने तब हो आना, प्रसाद चढ़ा चढ़ा कर आना। ब्रोकन हार्ट, क्योंकि भगवान जी ना आपके इस टूटे इस टाइम जिस हिसाब से आपकी लव लाइफ है, मैं आपको बताती हूँ, आपकी लव लाइफ बहुत डिस्टर्ब है इस टाइम। आप सभी को पता है, रीडिंग में भी ज़्यादातर ऐसा ही आ रहा है। तो पहले आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते थे, रोते थे, परेशान हो जाते थे और इरिटेट होते थे, डिप्रेशन, स्ट्रेस जैसा फील करते थे, एनजाइटी होती थी आपको। क्या अब आपको ऐसा फील हो रहा है? ठीक है, बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, आपको ऐसा फील नहीं हो रहा है, ये मैं जानती हूँ। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि एंजल की ब्लेसिंग्स और सपोर्ट बहुत ज़्यादा है आपके पास, इसीलिए आपको फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन आपका दिल तोड़ तोड़ रहा है, कौन आपको समझ रहा है, आपको फ़र्क नहीं पड़ता, आप खुद में कंप्लीट फील करते हैं। इस ब्रोकन हार्ट का फ़र्क नहीं पड़ रहा आपको बिल्कुल भी। जिनको ये अगर सच है तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये इसी वजह से हो रहा है कि हनुमान जी की ब्लेसिंग्स और आशीर्वाद है, है आपके पास, तभी फ़र्क नहीं पड़ रहा, वरना तो आप पहले बहुत रोए हो जब जब ये सिनेरियो आया आपकी लाइफ में, जब जब आपके काम नहीं बने, हिम्मत नहीं हार रहे हो आप, यही तो स्ट्रेंथ है, यही तो बात है। आपको बिलीव है अपने कनेक्शन पर कि ठीक होना ही है इसको, बिलीव है आपको, और ये विश्वास डिवाइन की वजह से ही बढ़ रहा है। आप अपनी हीलिंग कर पा रहे हो इस सिनेरियो में भी, जबकि आपको पता है कुछ भी ठीक नहीं है अभी। आर्कएंजल मेट्रॉन भी आपके साथ है, आपके पीस ऑफ माइंड बनाने में हेल्प करते हैं। आपके पर्सन आ जाएंगे आपके पास, आपको पूरा विश्वास है इस बात को लेकर, और मिरेकल आ रहा है आपके पास गाइस। डिवाइन आपके लाइफ में मिरेकल भेज रहे हैं।
तो जितना हो सके पॉजिटिव रहें, परेशान नहीं होना है आपको बिल्कुल भी। जब हनुमान जी की ब्लेसिंग्स है ना तो समझ लीजिए आपने उनका इतना दिल जीत लिया है ना, अब आप अकेले नहीं हो, बस वो हमेशा आपका साथ देंगे। आप चाहें तो पहले भी जा सकते हैं मंदिर। वैसे गाइस, वैसे मैं अपना एक ओपिनियन आपको बताना चाहूँगी। रीडिंग में ये बात मेरे माइंड में आई तो मैंने बोल दी है, वरना मैं जो एक भक्ति और पूजा समझती हूँ ना, अपना दिल साफ करो, ठीक है। जितना आप अपना दिल साफ करोगे ना, अपनी सोल को प्योर करोगे, तभी भगवान आपके क्लोज आएंगे। कितना भी प्रसाद चढ़ा लो, कितनी भी दिए दिया जला लो, इन सब चीज़ों से भगवान खुश नहीं होते। भगवान खुश होते हैं कि आप अपने आप को सही करो, सही कर्म करो, सही रास्ते पे चलो, ठीक है। हाँ, इस रास्ते पे परीक्षाएं होंगी, लेकिन यही एक तरीका है उनको पाने का। जितना आपका दिल साफ होगा उतना ज़्यादा डिवाइन आपके पास आने की कोशिश करेंगे, या फिर ये कह लीजिए आपको अपने पास बुलाने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम जो पूजा पाठ करते हैं ये हम अपने खुशी से करते हैं, अपने भगवान के लिए करते हैं। तो अगर आपकी श्रद्धा है तो आप जाना मंदिर, चाहे आप पहले चले जाओ या अगर आपका कोई मनोकामना पूरी होती है तो आप चले जाओ, जैसे आपका मन करे। तो अपनी खुद की श्रद्धा है। लेकिन भगवान को कैसे पा सकते हो? आपको खुद वो बुलाएंगे आपको, लेकिन अपने आप को प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा कि यस, आप उनकी आ, आप उनको डिज़र्व करते हो, ठीक है। इस तरीके से भगवान तभी आपको अपने पास बुलाएंगे, वरना इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो उन्हें बिल्कुल प्यार नहीं करते और उन्हें बुरा भला भी कहते हैं, भगवान को बुरा भला कहते हैं, बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते उनमें। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं वो? क्योंकि भगवान ने उनको अलाउ ही नहीं करा कि वो उनके पास आएंगे। उन्होंने कुछ, भगवान को कुछ दिखता ही नहीं उनमें। तो कहते हैं ना, जैसे राह चलता है इंसान आपका हाथ हाथ नहीं मिला सकता आपसे, क्योंकि आप उन्हें अलाउ नहीं कर रहे हो, ठीक है। लेकिन जिस पर्सन में आपको वर्थ दिखेगी तो आप उससे मिलना भी चाहेंगे, मीटिंग भी करना चाहेंगे, ठीक है, खाने पे भी बुलाना चाहेंगे। सेम कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट डिवाइन के साथ होता है। अगर उनको दिखेगा कि हाँ ये पर्सन सच्चा है, अच्छा है, अच्छे काम कर रहा है, नेक काम कर रहा है, तो वो आपको अपने पास आने देंगे। आप उनकी पूजा करेंगे, आप उनके और क्लोज जाएंगे, उनको देखते ही आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, ठीक है, लोगों में आपको भगवान दिखने शुरू हो जाएंगे। तो ऐसा होता है, जितने भी दिए बत्ती जला लो भाई, ऐसे भगवान खुश नहीं होते। भगवान अच्छे कर्मों को देखकर खुश होते हैं और तभी अपने पास बुलाते हैं। तो जितनों को भी अभी हनुमान जी दिख रहे हैं, चाहे सपने में दिख रहे हैं, चाहे आपके फ़ोन की स्क्रीन पर दिख रहे हैं रील्स वगैरह में, ठीक है, या उनका नाम आपके सामने बार बार आ रहा है, या उनका मंदिर आपको दिख रहा है, it means हनुमान जी आपसे पहले से ही खुश हो चुके हैं, आपकी भक्ति श्रद्धा से वो बहुत खुश हो चुके हैं और वो सच में आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, ठीक है। तो जस्टिस दिलवाने में मदद करेंगे लॉर्ड हनुमान जी आपको, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं गाइस। और बाकी मिरेकल तो आप आपने अर्न कर लिया है, बहुत सपोर्ट मिल रहा है गाइस, बहुत हिम्मत मिल रही है आपको डिवाइन से, और यही आपको चाहिए इस टाइम। तो I hope कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही, बाय, टेक केयर।